पालोलेम बीच कैसे जाएं पालोलेम बीच कहां पर है और इसे गोवा का सबसे सुन्दर बीच क्यों कहा जाता है मिज पालोलेम बीच को गोवा का सबसे सुन्दर बीच क्यों कहा जाता है तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ तो ये क्या है ये कुछ इंट्रेंस एरिया है पॉललेम बीश का और यहां पे बहुत सारी छोटी छोटी सौप्स आपको दिख जाएंगी जहां पे आप गोवा के लिए तो आप खरीदना है तो आप खरीद के जश्ट गोवा में यूज करके फेंग सकते हैं ऐसे आइटम से मिल जाएंगे और ये कहां पर है अगर बात की जाए तो ये करनाटका और गोवा के बॉर्डर एरिया में है अगर आप इस बीच से 15 किलोमीटर साउथ में चले जाओगे तो करनाटका मिल जाएगा अगर 50 किलोमीटर नौर्थ में चले जाओगे तो आपको क्या मिलेगा मढगाउस सीटी मिल जाएगी और उसके बाद फिर महाराष्टा बॉर्डर मिलेगा तो ये आता है मतलब करनाटका और गोवा का बॉर्डर एरिया है अब पालोलेम बीच कै जाने के लिए जब भी आप गोवा आओगे न तो ये मत सोचना की पालोलेम बीच दूर है अगर आप गोवा आके पालोलेम बीच नहीं घुमोगे तो समझ लो आपकी गोवा ट्रिप पूरी क्या हो गई है पूरी खराब है क्योंकि इससे सुन्दर और इससे जादा रियल गोवा वाली फिलिंग आपको किसी भी बीच में नहीं आने वाली है तो गोवा के पालोलेम बीच जाने के लिए आपको कहा आना पड़ेगा मटगाओं सिटी और ये मैं सौप्स को दिखाते चल रहा हूं और आपको बताते भी चल रहा हूं और इसके बाद मैं आपको ज़ देखते रहना और मेरी बातों को ध्यान से सुनते रहना वो जो गट दिखर आना वहाँ पे है में इंट्रेंस किसका बीच का पॉलोलेम बीच का तो पॉलोलेम बीच आने के लिए आपको मटगाओं सिटी आना पड़ेगा अगर आप बाई एयर आओगे अगर गोवा तो आप से आपको गोवा इंटरनेशनल एयर पोड़ो होगे इंटरनेशनल एयर पोर्ट से मटगाओं सिटी लगभाग 20 से 25 क्लमीटर दे दूर है अफर मटगाओं सिटी से पलोलेम बीच लगभाग 30 क्लमीटर दी रहे तो आप आसानी से पब्लिक टांस्पोर्ट का यूज करना है जो की बहुत ही सस्ता है अगर आप बाइक या कार लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं रेंट पर वो भी आपके लिए आसानी होगी क्योंकि जब मन पड़े तब आप जा सकते हैं अगर आप पब्लिक टांस्पोर्ट यूज करना चाहते हैं तो वो भी यूज कर सकते हैं टॉप बीचेज में आता है अगर बात की जाए एसिया के टॉप बीचेज में मैं आगे चल के दिखाने का प्रयास कर रहा हूं अभी सुबह दस बजे हैं इसलिए अभी वीड थोड़ा कम है और अभी सारी सॉप्स ओपे नहीं है अगर आप दस बजे के बाद अभी तो दस ब हाले आते हैं और टू इंटरनेशनल ट्यूरिस्ट भी बहुत ज़्यादा आते हैं तो यहां पे कुछ ऐसा महौल रहता है और यहां पर आपको बेज़िटेरियन रेस्ट्रेंट मिल जाएंगे इस्पेसली यहां पर रूम ना बहुत ही सस्ते हैं क्योंकि यह में सीटी से द दिखाने का प्रयास करूंगा तो यह जश्ट मैं भी पहुंच गया हूं इंट्रेंस पर और अब यह पार्किंग एरिया है यहां पर ठीक है तो मैं यह पार्किंग एरिया का इस्किप करके डारेक्ट आगे इंट्रेंस पर चलता हूं तो यह मैं इंट्रेंस पर आ गया हू अगर राइड साइड जाओगे न तो इस साइड आगे भी एक बीच है जिसे एक वोंडा बीच भी कहा जा सकता है ये इस साइड जाओगे तो आपको क्या पड़ेगा मंकी आईलेंड और और सब कुछ जो कि आप बाई बोट आसानी से जा सकते हैं वो बहुत स्वारे लोग ज चार से पांच लोग जुरूर होना चाहिए क्योंकि सुनसान एरिया है तो प्राचेस जाना वैसे गोबा में बहुत सारी स्कैम बोते रहते हैं आए दिन ठीक है लेकिन मैं मंकी आईलेंड तरफ नहीं जाओगा मैं इस साइड जाके आगे आपको चलने का दिखाने का प्रय अगर बोट से जाना चाहते तो जा सकते हैं आप देख सकते हैं यहां का वाटर बिल्कुल ग्रीन वाटर दिख रहा है और इसकाई ब्लू बहुत ही क्लीन वाटर है इस बीच का इससे जー Elsa क्लीन बाटर आपको नहीं मिलेगा और इसी कारण से यहां पर विदेशि लोग इस लाइफ गाड की गारी है मतला अगर आप कहीं मुसीवत में स्वीविंग करते ही फस जाते तो लाइफ गाड आपको बचा लेगा चिंता करने जरूरत नहीं है और यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना चाहिए मैं वो बताता हूं तो आगे चलके मैं आपको दिखाने का तो यहां पे आप देख सकते हैं कि यहां पे बहुत सारी बीच बेट से लगे हुए हैं और सैंड जो है ना बिल्कुल फाइट सैंड है ग्रीन वाटर ब्लू स्काइब बहुत अच्छी फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी कर सकते हैं अगर आप हनीमून मनाना चाहते हैं हनीमून मना सकते हैं क्योंकि गोवा का हनीमून बीच भी कहा जाता है इसे तो अभी तक आपको पता चल गया होगा कि कैसे जाएं पलोलें बीच कैसे जाएं और पलोलें बीच कहां पर है अब आपको यह पता चलेगा कि गोवा का सबसे सुन्दर बीच क्यों कहा जाता है क् कि जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर बहुत अच्छा डिकरेशन है वाइड सेंड वाइड सेक्स एंड ब्लूई स्काई एंड यह जो पार्म ट्री यह एक लाइन से लगे हुए हैं यहां पे ना इसकी सुन्दरतों को चार चांद लगा देते हैं तो इस बीच पर एक दिन यह फर्ण के साथ आना चाहते हैं तो प्राइडसी अगर आपको पसंद है तो आप इस बीच पर जरूर आएं और इस पर अगर पैले सिसि देख नहां है तो आप यहां पर आके देख सकते हैं और नोर्मली लोग नॉर्थ कोवा के बागा कलंगुट घूमते हैं जो की इतन आप वहाँ पे अपनी लाइफ को एच्छे से नहीं कर सकते हैं और यहाँ पे कोई कोशली चीज नहीं है रूम सी वो जो हर्ट से लिखरी नहीं है वो राइट से जो तीन तीन है वो बुल लगजरी हर्ट से हैं चार से पांच रुपे पड़े मिल जाएगा बीच व्यू के सा आप से आपको इस बीच पर जरूर जरूर आना चाहिए क्योंकि यहाँ पर लोग इंडिया के लाबा विद्योसों से बहुत ज़्याद आते हैं इंडिया लोग से आते हैं बर विद्योसी लोग बहुत ज़्याद आते हैं क्योंकि उन्हें प्राइवेसी पसंद होती है और यहाँ पर जो इतना clean water clean sand and blue sky रहता है न इसकी सुन्दरता देखने लोग दूर दूर से आते हैं और यह Asia के top बीचों में आता है तो यह है एक privacy वाला बीच गोवा का जहां आपको जरूर जरूर आना चाहिए और आपको हर जगए मिल जाएंगे अगर आप बात करना चाहते हैं तो कर सकते हैं और अपनी गोवा ट्रिप का enjoy कर सकते हैं तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं एक नए वीडियो में जबर जैस्ट इंफॉर्मेशन के साथ तब तक के लिए बाई बाई थिंक यू फॉर वाचिंग